है हेलो एट्टेंट्स आज हम बात करने वाले हैं एम्प्लॉई वेल्फेर के बारे में human resource management का बहुत important content है इंप्लॉई वेल्फेर आट इस बात कर रहा हूं तो डाट इस mental physical and social welfare of employees तो एक organization की duty है कि employee को overall उसका growth उसके talent को improvement देना वेलफेर करना है अप्लॉई का थाकि वो सोचली मेंटली और फिजिकली स्टॉंग हो सके और और आउगनेशन के साथ लॉंग टर्म तक वो कनेक्ट रहे हैं रिकोगनीशन भी बड़ा पार्ट है वेलफेर का कि आप किसी अप्लॉई को जब शावाशी देते हैं जब उसके कि काम को सराना दी जाती है या उनके बच्चों को एजूकेशन दे रहे हैं या उसके लिए कुछ अलग से हम एक्स्टा है यह सारी चीज़ें ध्यान दे रहे हैं तो इससे इंप्लॉई का मुराल बढ़ता है कहीना कहीं हम उसके वेलफेर की बात कर रहे हैं तो यह एक रूट बांडिंग स्ट्रॉंग होती चली जाएगी तो आज हम पढ़ेंगे एंप्लॉई वेलफेर बेजरी लिए होता क्या है डैफनीशन उसकी मीनिंग वाट इस इंपोर्टेंस क्या नीड है एंप्लॉई वेलफेर की क्या टेक्नीक से या किन तरीकों से हम एंप्लॉई को वेलफेर की जैसा मैंने बताया था कि वेलफेर बहुत इंपोर्टेंट है और पॉइंट ऑव यू से हर एंप्लॉई या ग्रूप आफ इंप्लॉई या जितने भी प्लॉई या शॉप फ्लोर है ब्लू कॉला या वाइट कॉलर है डे को रिखाएड वेलफेर उनके लिए क रिलेटिव जनरल कॉंसेट के साब से बात करते हैं तो पहले बात करूंगा टोटल कॉंसेट डैकि डिजारेबल इस्टेग फिजिकली या मेंटली एमोशनली किसी भी ऑग्रेशन के अंदर एंप्लॉई को वेल बिइंग चाहिए मींस फिजिकली उसको सारी कंफर्ट मिलें जितना इस्टेंडर्ड वाइज रिकॉइड हैं मेंटली काम करने में कोई जादा प्रेशन ना हो तनाव ना हो और वह आसानी से अपने वर्क को परफॉर्म कर पाएं और इमोशनली भी उसके इमोशन का भी ख्याल लखा जाए और सारी चीजों को मैनेज करने के बाद उसक इने काम मेंतर शुल कॉषप्त की तो सचलक मलतक मीज उसकी फाम ली यह जिस कम भुल्डन करता है उसके वैलाफियसर के बात करते हैं उसके बच्छों के वैल फेर पाइज्डियन हो गया यह आ या कि क्लिए हम क्या पाजिटीव कर सकते हैं या हम क्या पॉजिटीव कर सकते रिलीजियर वाइज टाइम वाइज इंडस्टी या देश कंट्री वाइज चीज़ होती है वेलफिर सिस्टम भी होता है कई जगे एडवांस सीजें हैं कई जगे आविलेबिल नहीं है यह एंडस्टी ऐसी जगह पर है जहां पर हम टांस्पोर्डीशन दे सकते हैं उसको यह तो यह कॉंसेट को समझना बहुत ज़रूरी था कि क्या कहता है या किया इंपलाई वेलफियर के लिए यहां मीश्वैंट बात करेंगे अब्जेक्टिप Ó लेवर ओर यह इंप्लॉई एक कि एंप्लॉई और लेबर के वैलफेर को भनाने के पीछे या उसको सोचने के पीछे लाने के पीछे क्या औपजेक्टिफ से किसी पीप्लाई का अगर हम वेलफेर की बात कर रहे हैं तो उसके पीचे का मोटो है पहली चीज़ है कि improvement and develop of employee employee का development improvements होता है टैकमि तेटोंसकी वर्किंग इविशेंसी बढ़ती है इसकिल्स डवलब होती है और उसकी learning इसकिल्स सबसे अरह डवलब होती है फिर दाट इसमें अब्जक्टिव कि जब हम employee के बारे में better सोचेंगे उसकी फ्रामली के बारे में सोचेंगे तो definitely employee के काम करने का जो ज़जबा है वह इंक्रीज होगा फिर हाई standard of work होता है labor को बाकी जीदों से problem नहीं होती है और labor या employee अपने पूरे full efforts के साथ as per standard काम करता है क्योंकि जब हम उसे सारी benefit दे रहे होते हैं तो वो भी अपना best output देने की पूरी कोशिश करता है कि इंप्रॉमेंट होता है quality of work life worker या employee के life के जीने के तरीके में चलने के तरीके में बोलने के तरीके में कपड़े पहनने के तरीके में काम करने के तरीके में बहुत changes आते हैं और डेवाई आपको इंप्रॉमेंट लगेगा जब आप वेलफिर करते हैं इंप्लॉई का इंडेस्टियल सिस्टम में कंडिशन है ताकि वर्क इंप्रॉमेंट अभी होगा जब वह मेंटली फिजीकली और सोचली सैटिस्फाई होगा अगर इंप्लॉई मेंटल सब्सक्राइब बढ़ती है डिंसब्रॉमें एमप्लॉई के बीच में तो लेबर बहुत जडरूरी है उसको लेजह से थे Assault funktioniert hij ताकि वह अपना बैस ऑट पुट्ट कर सके हैं कि इंप्लाई वेलफएर के पीचे प्रिंस्पल यहां पर नीट की भी बात करते हैं लिए नेसेसरी इंडेश्यल शेशंच में मैंने बताया कि इंडेश्यल सिस्टम का एक पार्ट है एंप्लाई वेलफियर जो बहुत इम्पो लोग है वह आपकी कपनी में आके जौब करते हैं तो डेफिनिटली है मुवमेंट जादा है एकनॉमिक डवलमेंट बहुत जादा है क्योंकि पर कैपिटल इंकम बढ़ेगी इंपलाई की सलरी बढ़ेगी वेजिज बढ़ेगी कंपनी की परफिटेबिल्टी बढ़ेगी तो इंपलीमेंट किया जाए सोशली और हर आस्पेक्स के साथ से इंपलाई की बढ़ेगी इंपलाई अच्छा सोचेगा उसको लगेगा कि वह पार्ट है रिकोगनीशन बढ़ता है एक अटेच्मेंट होता है एमोशनली ऑगनेशन के साथ हेल्थी होगा इंपलाई बैस आए इसलिए इसकी जरुवत पड़ी कि लेबर करेंगे तो कई सारे आस्पेक्स पूरे हो रहे हैं और यहां प्रिंसिपल के अगर बात करूं तो वैलफेर एक्टिविटी क्या होता है हर लेविल के लिए होती है लेकिन तरीका अलग है मिटी लेविल पर करने का तरीका अल इससे क्या होता है वेजिस सेलरी इंप्रूव होती है और कमणी जातों से जाधा पे करने की कोशिश करेंगी डब वैलफेर होगार तरह से एडिकेट एंफुल कॉपरेशन होता है मैनेजमेंट लेविल पे मैनेजमेंट पूरी तरीके सपोर्ट करता है एंप्लोई का ताकि कि वह फिजिकली और मानिटरी मेंटली पूरी तरीके सब्सक्राइब हो सके एसेस्मेंट होता है लेवर वेलफेर का की प्रटेंशल मेंजर किये जाता है कि क्या बदला हुआ है एंप्लोई के अंदर क्या चिंजेद हैं उनकी वरकिंग के अंदर जब उनकी वैलफेर की हम कर रहे हैं कि फिजिकली मेंटली मोराल इमोशनल यह सारी चीज़ें की डवलाप होती है यह बेसिक प्रिंसिपल्स हैं बेसिक लिए जो नॉमली देखने को मिलती है प्रेक्टिकल ग्राउंड पे सोशली एक्सेप्ट है इंप्लाइए उसकी फैमली कम्यूटी को उसका लग के एंप्लाइए की और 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 यहां पर मैं बात करूंगा एजनसी वेलफेर की तो आपको चार इजनसी दिख रही है जो नॉमली और और यह एंप्लाइए के बात करती है तो सेंट्र गवर्मेंट जिसका बहुत बड़ा रोल है एक एचारटी डिपार्टमेंट है जो इंप्लाइए के वेलफेयर की लिए लाजिछ्सेंग रती है रूस में चैंग करती है उन्हें support करती है फिर तो यहां का इंपलए के वेलफे लिए क्या टिविटी प्लांकरण कर रहे हैं ऑसको तक यह बहुतने हैं वह जो मेंबर होते हैं उनके यानिके उनकी इंगे queue on के उनकी सोशल वैनेफ बारेटिरी और मैंटल वैनेफिेट के लिए घ्डाळं सगे प्रयास रच रहते हैं ताकि उनके वैबर काम कर रही है वर कर उसको बैस से बैस सर्विसेस मिलें मेंटली फिजिकली सोशली वो डवलप हो सके हर लेविल पे तो यह चार तरह की एजेंसी नॉर्मली है जो इंप्लॉई वेलफेर में इनका बहुत बड़ा रोल है कंट्री के अंदर सेंट्रल गवर्मेंट स्टेट इंप्लॉयर्स एंड वर्कर्स ऑगनेशन या ट्रेड उन् यहाँ पर मैं बात करूंगा रोल आफ मैंगेंवेलफेर है एक और्गेंशन के मेंगेंजमन्ट का यह ओनर का है इंप्लॉयर्स में तो कई सारी स्कीम से हैं जिसको हमने दो क्या क्यकिरी में डवाइट किय ऐस ट्रॉटरी औन से लुटरी वेलफेर स्कीम स्कीम अब मैं स्टेश्यूटरी और नेसेसरी की बात करता हूं बेसिक नीज इसकीम डेटर कंपर सरी तू पोवाइड बाइन और ऑगनाईशन एस कॉंपिडेंट लॉग गवर्निंग इंप्लॉई की हैल्थ और सेफ्टी को देखे लॉग के गवर्निंग लॉग ने बनाया गया है यह चीज की स्टेश्यूटरी कुछ स्कीम से हैं जो नॉर्मली हर जगे लागू होती है बेसिक हैं जैसे ड्रिंकिंग वोडर है पीने का पानी अवेलेबल हो एंप्लॉई को हड़ जगे पर और ऑगनाईशन में डिफरेंट प्रेस पे फर्स सेट पूरी होनी चाहिए ताक कि एंप्लॉई को काम करने में दिक्कत ना है सफोगेशन ना हो तो यह बेसिक नीद है इस्ट्रेश्यूटरी स्कीम से हैं जो लोग के अंदर गवन है और यह एक रोल है मैंनिमेंट का कि इन सबको लागू करना और अविलेविल्टी चेक करना तूसरी जो हम बात कर रहे है रोल की टैट इस नौन स्ट्रेटटरी यह और यह अगनाइशन टू अगनाइशन इंडस्टी टू इंडस्टी डिफर हो सकता है यह अडिशनल है जैसे पर्सवन हेल्ट के रैगुलर मेडिकल चेक अप्स होते रहें कुछ इन डिक्राव कराती है हर मद कुछ तीन महीने चा है फिर फ्लेक्जिवल वर्किंग शुडूल यह डिपेंड करता है कहीं पर नाइट शिफ्ट है कहीं पर तीन चल रही है तो यह इंप्लॉई के साफ से यह साफ से वैरी कर रहा है फिर इंप्लॉई अजिस्टेंट प्रोग्राम लैंग्वेज सिखानी है उन्हें कुछ एक्स टेक्स सिस्टम में यह आई टी कुछ सपोर्ट देनी है तो यह सारी नौन इस्टेश्यूटरी स्कीम से हैं जो और्गनेशन टू और्गनेशन वेरी कर रही है लेकिन रोल मेंग्मेंट का बहुत इंपॉर्टेंट है एंप्लॉई को वैलफियर देने में उसे वैल बीग कर इंप्लॉई और्गनेशन मेंट का बहुत बड़ा रोल है इंप्लॉई को वैल विंग बनाने में तो आगए में बहुत सारी चीज़े जानी इंप्लॉई वैलफियर के बारे में नेक्स कंटेंड में कुछ नई स्लाइट कुछ नए मैटेल के साथ आपके साथ झाल झाल